ये हम सबका सौभाग्य है कि Maharana Pratap के इस भव्य प्रतिमा कार्यक्रम में हम सबको Ayodhya धाम में एकत्र होने का अवसर प्राप्त हुआ है। भाइयों बहनों, Ayodhya का अपना महात्म्य है। सप्तपुरियों में से हमारी एक पावनपुरी है, सूर्यवंश की राजधानी है, मनुष्य के उद्गम की स्थली भी है। इस धरती का पहला राजा मनु इसी धरती पर जन्म लिया था, Ayodhya की धरती पर, और Ayodhya में ही उन्होंने अपनी राज व्यवस्था का संचालन प्रारंभ भी किया था। दुनिया की सबसे पवित्र नदी मानी जाने वाली मां सदृश गंगा को इस धराधाम पर लेकर आने वाले राजा भगीरथ भी इसी धरती से जुड़े थे, इसी Ayodhya के राजा थे। और उसी परंपरा में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का जन्म होता है। मानव रूप में, एक मनुष्य के रूप में, मनुष्य के जीवन में आने वाले हर एक उतार चढ़ाव का सामना करते हुए उस कालखंड में उन्होंने मर्यादा का जो पाठ प्रत्येक मानवीय व्यवस्था पर विश्वास करने वाले नागरिक के सामने जो तय किया, आज भी वह हम सब के लिए उसी प्रकार की प्रेरणा का एक केंद्र बिंदु बना हुआ है। और मुझे प्रसन्नता है कि जब Ayodhya में पाँच सौ वर्षों के बाद मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के भव्य मंदिर निर्माण का कार्यक्रम प्रधानमंत्री मोदी जी के कर कमलों से प्रारंभ हो चुका है, उन स्थितियों में आप सबने इस पवित्र स्थल पर मां सरयू के तट पर गुप्तार घाट के पास Maharana Pratap की इस भव्य प्रतिमा का आज यहाँ पे लोकार्पण करने का सौभाग्य मुझे प्राप्त हुआ है। मैं इसके लिए आप सबको, आयोजकों को हृदय से धन्यवाद देते हुए आप सबको बधाई देता हूं, अपनी शुभकामनाएं देता हूं। भाइयों बहनों, Maharana Pratap का जन्म नौ मई माना जाता है।
और अट्ठाईस वर्ष की उम्र में उनके सामने ऐसा संकट आया था कि जो मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ थी, ये सभी ज्यादातर भूभाग पर अकबर का कब्जा हो गया था। लेकिन अपनी दूरदर्शिता, अपने शौर्य और अपने पराक्रम के कारण Maharana Pratap ने अपने जीवन में अभाव की चिंता किए बगैर एक सन्यासी के रूप में, एक योगी के रूप में जंगलों में विपरीत परिस्थितियों में रहते हुए भी अपनी सेना का संगठन खड़ा किया। अकबर जैसे विशाल साम्राज्य के बादशाह को चुनौती दी और अपने जीवन में ही मेवाड़ के उस सभी जितने भी किले थे, जितने भी गढ़ थे, जितना भी भूभाग था, उसे वापस लेकर के भारत के शौर्य और पराक्रम का लोहा दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का कार्य भी किया था। भाइयों बहनों, जब भी भारत के अंदर शौर्य पराक्रम की बात आती है तो मध्यकाल में तीन चार नाम हर एक जवान पर उभर पड़ते हैं। Maharana Pratap का, छत्रपति शिवाजी महाराज का, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का। हर व्यक्ति बड़ी श्रद्धा के साथ नाम लेता है कि इन महापुरुषों ने देश के लिए जीवन जिया था, अपने लिए नहीं। अगर वे चाहते तो वे भी उस कालखंड में चाहते कि भाई मैं कैसे लड़ पाऊंगा अकबर के साथ, अकबर के सामने, क्योंकि अकबर के सामने अकबर के पास एक बड़ी सेना है और यहां पर तो भीतरघात करने वाले बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, कैसे मैं फेस करूंगा। वह भी अधीनता स्वीकार कर लेते और अपने मेवाड़ की गद्दी को सुरक्षित रख पाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। यहां तक कि जो मानसिंह जिसने अपनी बुआ को अकबर के यहां भेज दिया था, उसके साथ भोजन बैठकर पाना भी उन्होंने अपना अपमान समझा था और कहा था कि नहीं, मैं ये नहीं कर सकता, एक विधर्मी के साथ हम इस प्रकार से उसे सम्मान नहीं दे सकते जो देश और धर्म के लिए खतरनाक हो। और भाइयों बहनों, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के इस पावन धाम पर, जब भगवान श्री राम के इस पावन धाम पर हम लोग Maharana Pratap की इस भव्य प्रतिमा का उद्घाटन का कार्यक्रम कर रहे हैं, मैं सबसे पहले आयोजकों को इस बात के लिए धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने बहुत अच्छा अच्छा स्थान चयन किया है इस कार्य के लिए, क्योंकि एक यहां पर जो घाट है, ये वही घाट है जिस पवित्र घाट को मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम ने अपनी अंतिम यात्रा के लिए चुना था। इसकी पवित्रता का अंदाजा हम सब लगा सकते हैं। दूसरा, यहां पर प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन के अनुरूप Ayodhya को दुनिया की सबसे सुंदरतम नगरी के रूप में स्थापित करने का जो कार्यक्रम चल रहा है, इसमें हमारा वह कार्यक्रम प्रारंभ हो गया हुआ है। आज मैं, मेरे साथ मंत्रियों का एक समूह Ayodhya के विकास के कार्यों की समीक्षा करते हुए ही हम लोग लगातार अलग अलग ग्रुप से मुलाकात भी किए हैं, अलग अलग कार्यक्रमों के साथ भी जुड़े हुए हैं। सुबह सुबह मैं आया था, हनुमानगढ़ी में दर्शन किया, दर्शन करने के बाद राम जन्मभूमि में भगवान श्री राम का दर्शन किया, मंदिर के निर्माण कार्य की प्रगति को नजदीक से देखा, फिर वहां से गए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का निरीक्षण किया। Ayodhya के विकास के लिए जो आठ ओवर ब्रिजेज बन रहे हैं, ऊपरगामी सेतु बन रहे हैं, उनमें से कुछ का निरीक्षण किया, कुछ की समीक्षा की, और फिर वहां से हम लोग एक बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूल में भी निरीक्षण करने के लिए गए कि कैसे अध्ययन हो रहा है, क्या सुविधाएं हैं, बच्चों की मन में क्या भावनाएं हैं। वहां पर जाने के बाद फिर भगवान राम का जो प्रिय कार्य था, उन्होंने कहा था कि अगर सचमुच हमें अपने देश और अपने धर्म की रक्षा करनी है तो छुआछूत और अस्पृश्यता की भावना को सदैव के लिए तिलांजलि देनी ही होगी। और उस समय सबरी के जूठे वेर और निषाद राज गुहा को अपने गले से लगाने का कार्य प्रभु राम ने किया था। हम लोगों को भी आज सौभाग्य प्राप्त हुआ कि हमें भी आज यहां पर एक दलित परिवार ने अपने घर में सहभोज के लिए आमंत्रित किया था और मैं, मेरे सभी मंत्रीगण, मेरे सामान्य सांसद जी, मान्य विधायक जी, ये सभी लोग उस परिवार में गए और उस परिवार के साथ बैठ करके हम लोगों ने सहभोज भी किया, उन्हीं परिवार में सहभोज भी किया, क्योंकि ये तो भगवान राम का काज है और भगवान राम के काज में विराम कैसा। तो हम लोगों ने एक कार्य भी किया, फिर समीक्षा बैठक भी की। समीक्षा बैठक करके Ayodhya में आज उत्तर प्रदेश सरकार के सभी वरिष्ठ अधिकारी आए हैं, हमारे मुख्य सचिव आए हैं, लोक निर्माण विभाग, आवास विभाग, नगर विकास विभाग, सिंचाई विभाग, अन्य तमाम सभी बड़े विभागों के प्रमुख सचिव, अपर मुख्य सचिव भी आज यहां Ayodhya में हैं, अपने अपने विभागों की समीक्षा भी ले रहे हैं। समीक्षा बैठक में हमारे साथ थे, क्या प्रोग्रेस है इसके बारे में बता रहे थे।
और समीक्षा बैठक के बाद फिर सरयू नदी के इस तट पर विकास की परियोजनाओं को कैसे आगे बढ़ाया जा रहा है, गुप्तार घाट से लेकर के नए घाट तक कैसे हम घाट के विकास की परियोजना के साथ साथ यानी रिवर फ्रंट के विकास के साथ साथ पर्यटन विकास की संभावनाओं को कैसे आगे बढ़ा रहे हैं, इन सभी विकास की संभावनाओं को निरीक्षण करने के बाद मुझे आपके इस भव्य कार्यक्रम में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। जब मैं देश और धर्म के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करने वाले Maharana Pratap की इस भव्य प्रतिमा के उद्घाटन कार्यक्रम में हमारे मंत्री समूह को भी इसमें शामिल होने का अवसर प्राप्त हुआ है। मैं इसके लिए आप सभी आयोजकों को हृदय से धन्यवाद दूंगा। और मुझे लगता है कि इससे उपयुक्त जगह दूसरी नहीं हो सकती थी। एक आपने सेपरेट पार्क बनाया है यहां पे प्रशासन के सहयोग से मिलकर के, आवागमन में कोई बाधा नहीं और पार्क के दोनों ओर मार्ग है। जो भी यहां से गुजरेगा Maharana Pratap का नाम उसके जेहन में एक बार जरूर आएगा। उनका शौर्य, उनका पराक्रम, उनका बलिदान उनके दिमाग में जरूर आएगा कि देश और धर्म के लिए जीने वाला भारत माता का एक ऐसा महायोद्धा किसी कालखंड में इस देश में आया था और गुलामी की बेड़ियों को तोड़ने के लिए जो जज्बा हमारे अंदर पैदा कर गया था, उस जज्बे के कारण ही इस देश ने जब भी चेतना सुप्त हुई, उस सुप्त चेतना को जागृत करने के लिए Maharana Pratap का नाम स्मरण किया तो सुप्त चेतना जागृत होती हुई दिखाई दी और भारत अंगड़ाई लेता हुआ विधर्मियों के खिलाफ, विदेशी शक्तियों के खिलाफ उठ खड़ा होता है। और भाइयों बहनों, आज एक भारत, नए भारत की जो कल्पना प्रधानमंत्री मोदी जी ने की है, ये उसी श्रृंखला का हिस्सा है। आज Ayodhya संवर रही है, सज रही है। दीपोत्सव के माध्यम से दुनिया एक एक टक होकर के Ayodhya के दीपावली के कार्यक्रम को देखती है। Ayodhya में भगवान राम के जन्मभूमि पर भगवान राम का भव्य मंदिर का निर्माण हो, कौन ऐसा भारतीय होगा जो इसमें सहयोग देने के लिए तैयार हो? हर व्यक्ति, हर भारतीय तैयार है, बड़े मुक्त कंठ से देने को तैयार है, खड़ा हुआ है। और आज उन सब के सहयोग से भगवान राम का भव्य मंदिर के निर्माण का कार्य भी यहां पर पूरी मजबूती के साथ आगे बढ़ रहा है। आज मैंने जाके देखा, पूरा कार्य देखा, गर्भगृह में तक जाकर के देखा है, क्या प्रोग्रेस है, कितनी तेजी के साथ। और मंदिर ऐसा होगा न भूतो न भविष्यति। भगवान राम का भव्य मंदिर, भगवान राम के व्यक्तित्व के अनुरूप, उनके कृतित्व के अनुरूप जो कभी नहीं हुआ है वह आज मोदी जी के नेतृत्व में श्री राम जन्मभूमि जो ट्रस्ट बना हुआ है, मंदिर निर्माण ट्रस्ट, वह उसके अनुरूप भव्य मंदिर के निर्माण का कार्य को संपन्न कर रहा है और वह कार्य आज Ayodhya में संपन्न हो रहा है। विकास की इतनी योजनाएं बन रही हैं, आने वाले समय में Ayodhya दुनिया की सबसे सुंदरतम नगरी के रूप में स्थापित होगी। दीपावली ने इस कार्यक्रम को साबित किया है। मुझे याद है जब दो हज़ार सत्रह में पहली बार हम दीपावली के आयोजन के साथ यहां जुड़े थे, भाइयों बहनों, मेरे मन में आशंका थी पता नहीं क्या होगा, क्योंकि यहां पे दीपावली के आयोजन में हर व्यक्ति अपने घर तक सीमित रहता था, सार्वजनिक कोई कार्यक्रम नहीं हो पाता था। आज मुझे प्रसन्नता है, सार्वजनिक रूप से सभी कार्यक्रम पूरी भव्यता के साथ यहाँ पे संपन्न हो रहे हैं और दीपावली में तो एक उत्सव जैसा माहौल है। Ayodhya के विकास में भी Ayodhya वासियों ने राम जन्मभूमि आंदोलन को कभी मरने नहीं दिया। जब एक विदेशी आक्रांता ने पंद्रह सौ अट्ठाईस में श्री राम जन्मभूमि पर भगवान राम के भव्य मंदिर को पवित्र करने का काम किया था, पंद्रह सौ अट्ठाईस से लेकर के उन्नीस सौ बानवे तक कोई दिन और कोई वर्ष ऐसा नहीं जब Ayodhya वासियों ने चैन की सांस ली हो। वे लड़ते रहे। Ayodhya में हमने बहुत सारे गांव देखे हैं जो आज भी नंगे पैर चलते हैं। एक से एक ही संकल्प है पांच सौ वर्षों का, अपने प्रभु राम का भव्य मंदिर का निर्माण करके रहेंगे और अपना स्थान वापस लेकर के रहेंगे। बहुत सारे परिवार हैं जो सिर पे साफा नहीं बांधते, केवल एक ही संकल्प है कि जब भगवान राम का भव्य मंदिर बनेगा तब हम अपनी पगड़ी भी धारण करेंगे। और मुझे लगता है आज वह कार्य संभव हो पा रहा है, हो गया है। अब तो एक वर्ष और इंतजार करिए, भगवान रामलला अपने भव्य मंदिर में विराजमान होंगे। आज भी मैं देश के अंदर कहीं जाता हूं, लोग मुझसे पूछते हैं आपको कैसा लग रहा था जब आपने भगवान राम को टाट से एक मंदिर में स्थापित किया। मैंने कहा मेरे लिए तो गौरव की बात थी, क्योंकि मेरे दादा गुरु के समय मूर्ति स्थापित हुई थी और मेरे समय में भव्य मूर्ति को मंदिर में स्थापित करने का सौभाग्य मुझे प्राप्त हुआ। मेरे लिए इससे बड़ा गौरव की बात क्या होगी। राम जन्मभूमि का पूरा आंदोलन मेरे पूज्य गुरुदेव महंत अवैद्यनाथ जी महाराज के नेतृत्व में राम जन्मभूमि मुख्य मुक्ति के समिति लड़ रही थी। तो हमारी तो तीन तीन पीढ़ी इस पूरे कार्यक्रम के साथ जुड़ करके लगी हुई है। तो हमारे लिए, मुझसे मेरे लिए इससे ज्यादा गौरव की बात क्या होगी। और भाइयों बहनों, आज जो कार्यक्रम आपने Maharana Pratap को उनकी भूमिका के अनुरूप उचित स्थान देकर के मां सरयू के तट पर बहुत अच्छा रिवर फ्रंट हमारा ये विकसित होने जा रहा है। हजारों श्रद्धालु और पर्यटक यहाँ पर शाम के समय आते हैं और सायंकाल के समय आकर के पर्यटन का आनंद मिलेंगे, Maharana Pratap की शिक्षाओं से भी प्रेरणा प्राप्त करेंगे और भव्य पार्क के बीच Maharana Pratap की शोभा अपने आप ही Ayodhya के माध्यम से भगवान राम के उच्च आदर्शों से प्रेरणा लेते हुए देश के लिए, धर्म के लिए त्याग और बलिदान की एक नई परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए हमें प्रेरित करती रहेगी। मैं आयोजकों को आज के इस कार्यक्रम के लिए हृदय से बधाई देता हूं, आप सबको अपनी शुभकामनाएं देता हूं और विश्वास व्यक्त करता हूं कि हम सब मिलकर के Ayodhya की सुंदरतम नगरी के रूप में स्थापित करते हुए Ayodhya में वह सब कुछ देंगे जो Ayodhya की आवश्यकता होगी और उत्तर प्रदेश वह सब करेगा जो नए भारत के आवश्यकता के अनुरूप होगा। उत्तर प्रदेश उसमें अग्रणी भूमिका का निर्वहन करेगा। आप सबको नौ मई को Maharana Pratap की जयंती है, अभी से Maharana Pratap जयंती की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं आप सबको देते हुए इस पूरे कार्यक्रम के आयोजकों को मैं हृदय से बधाई देता हूं, अपनी शुभकामनाएं देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय जय श्री राम।
जय जय श्री राम।